हेलो गाइज, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और ये आपके Apprentice Exam के लिए आप समझिए मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस है, ठीक है। तो Apprentice Exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो भी स्टूडेंट्स प्रिपरेशन कर रहे हैं आप लोगों को ये दे-, देखना चाहिए वीडियो को, ओके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और इसमें खास क्या है, 20 क्वेश्चन का मैंने एक प्रेजेंटेशन आप लोगों के लिए बनाया है। आप लोगों को क्या करना है कि सबसे पहले आप लोग जवाब देंगे और जवाब देने के बाद कितना आप लोगों का सही होता है, अ, तो वो आप लोग मेरे को कमेंट करके बताएंगे भी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वन बाय वन सब लोग ईमानदारी से आंसर करेंगे, कोई गोलमाल नहीं करेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है आपको आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा, क्या लिखा है, झारखंड के प्रथम राज्यपाल कौन है? Who is the first governor of Jharkhand. ईमानदारी से आंसर दीजिए, इसका आंसर क्या होगा, फर्स्ट गवर्नर ऑफ झारखंड। तो आप लोग आंसर दे चुके होंगे। देखिए फर्स्ट गवर्नर ऑफ आंसर जो है, पहले हम करेक्ट आंसर की बात करते हैं, तो वो हो जाएगा प्रभात कुमार, ओके। तो ये फर्स्ट गवर्नर ऑफ झारखंड थे। देखिए अगर आपसे चीफ मिनिस्टर के बारे में पूछता ना, chief minister of Jharkhand, first chief minister, तो वो हो जाता Babulal Marandi, option number D. लेकिन बोला है प्रभात कुमार, सॉरी बोला है गवर्नर ऑफ झारखंड, तो हो जाएगा प्रभात कुमार, आपको याद रखना है। तो आइए इसी प्रकार से अब हम आते हैं अपने दूसरे स्लाइड पर, मतलब कि दूसरे क्वेश्चन पर। क्या बोला है दूसरा क्वेश्चन में, प्रथम ओलंपिक गेम कब और कहाँ हुआ था? When and where the first Olympic was held. आपको मैंने पहले भी बोला है कि ओलंपिक गेम्स और स्पोर्ट्स से रिलेटेड सारा चीज़ आपको करके रखना है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर की अगर हम बात करें तो इसका हो जाएगा, देखिए 6 अप्रैल 1896 में हुआ था एथेंस में। Option number B is correct answer. Six, six of April 1896 में हुआ था, कहाँ पर, एथेंस में, ओके। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। क्या बोला गया है, tata Steel के प्रथम एमडी कौन थे? Who was the first managing director of Tata Steel. देखिए मैं फर्स्ट मैनेजिंग डायरेक्टर के बारे में बात किया जा रहा है, पहले हम करेक्ट आंसर की बात कर लेते हैं। तो करेक्ट आंसर है हमारा Jahangir Gandhi, okay. Option number C is correct answer. लेकिन अगर वर्तमान में पूछ लेता तो क्या बोलते, टी स-, हम बोलते मिस्टर टी वी नरेंद्रन, ओके। वर्तमान में अगर आपसे पूछ लेता करंट चेयरमैन कौन है tata Steel, टाटा सन्स के, तो हम बोलते एन चंद्रशेखरन, ओके। अगर आपसे पूछ लेता चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर कौन है, तो हम बोलते मिस्टर कौशिक चटर्जी, ठीक है। अगर आपसे बोल देता फाउंडर ऑफ tata Steel कौन है, तो उस केस में हम क्या बोल देते, हम बोलते जमशेदजी नौसरवानजी टाटा, ओके। अगर हम, अ, पूछ ले कि आपसे इस्टेब्लिश्ड इनके द्वारा किया गया था, तो सर दोराबजी टाटा के द्वारा। कब किया गया था, 26 अगस्त 1907 में tata Steel की स्थापना हुई थी। 1911 से tata Steel ने पिग आयरन बनाना मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट किया था, ठीक है, ओके।
तो चलिए इस तरह से हम लोग इसको भी देख लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। क्या बोला है, भारतीय सेना के सर्वोच्च कमांडर कौन है? Who is the supreme commander of Indian army. देखिए सुप्रीम कमांडर जो होते हैं इंडियन आर्मी के, वो उसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। प्रेसिडेंट के पास ये सुप्रीम कमांडर का पावर होता है। ओके, सारा मिसाइल्स उन्हीं के अंदर में देखरेख में होता है। ओके, तो अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है निम्नलिखित देशों में से कहाँ स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाया जाता है? Which of the following country does not have Independence Day? USA, Nepal, UK या नाइजीरिया। तो देखिए आपको जान के खुशी होना चाहिए, जो नेपाल कंट्री है इसमें इंडिपेंडेंस डे नहीं होता है। खुशी किस लिए, मतलब कि यहाँ पे कभी गुलाम ये देश हुआ ही नहीं नेपाल। ओके, तो इसलिए यहाँ पे स्वतंत्रता दिवस जो है मनाया नहीं जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या बोला है, निम्नलिखित में से किस अमेरिकन राष्ट्रपति की मौत गोली खाकर नहीं हुई है? Which of the following American president was not shot dead. तो देखिए इसका करेक्ट आंसर है जॉन एफ कैनेडी, मतलब option number, option number D, John F Kennedy. ये चारों ऑप्शन में से एकमात्र ऐसे, अ, प्रेसिडेंट थे अमेरिका के जिनका जो डेथ है वो प्लेन क्रैश में हुआ था, और ये अमेरिका के थर्टी फिफ्थ प्रेसिडेंट थे। बाकी जो भी आप देख रहे हैं अब्राहम लिंकन, जेम्स गा-, अ, गारफील्ड या जॉर्ज बुश, इन सब का शॉर्ट डेड हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला कि चाय का सबसे बड़ा निर्यातक कौन है? Largest exporter of tea in the world is option A Myanmar, option B Sri Lanka, option C is India and option D is China. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंडिया। ओके, चाय का, चाय पत्ती का सबसे बड़ा निर्यातक कौन है? तो इंडिया है। वेरी गुड, आप लोगों ने सही आंसर किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पीलिया रोग किस अंग की बीमारी है? Which organ is affected by jaundice disease. Jaundice disease जो होता है उस रोग में हमारे ऑर्गन का, हमारे बॉडी का कौन सा ऑर्गन अफेक्टेड होता है? Option A is heart, second is liver, third is eye and fourth one is lungs. तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो हमारा हो जाएगा लीवर। इसका करेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा हमारा? लीवर हो जाएगा। Okay, option number B is correct answer. Next question देखते हैं, बोला है राष्ट्रीय धातु कर्म प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? National metallurgical laboratory is situated in. Option number one is Ranchi, Bhubaneswar, Jamshedpur, Kolkata. ठीक है, एन एम एल, अब तो बताइए। जी हाँ, एन एम एल जो है ये हमारे जमशेदपुर में सिचुएटेड है। ठीक है, जिनको नहीं पता, जमशेदपुर में जो लोग रहते हैं उनको तो पता ही होगा एन एम एल जो है वो कहाँ है? जमशेदपुर में है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्वनाथन आनंद किस खेल से संबंधित है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर साल ये पूछा जाता है। 21 में क्या होता, 2021 के क्वेश्चन में ये पूछा गया था, उनका सर का पिक, पिक्चर देकर आपसे पूछा गया था कि इनमें से पहचानिए विश्वनाथन आनंद कौन है। तो इस तरह से भी देता है घुमा फिरा के, तो पिक्चर के साथ आप करके रखिए। और फिलहाल करेक्ट आंसर की बात करेंगे तो चेस, विश्वनाथन आनंद जो है चेस के साथ जुड़े हुए हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। बोला गया है कि महात्मा गांधी के द्वारा सर्वप्रथम कौन सा आंदोलन प्रारंभ किया गया था? Which movement was started by Mahatma Gandhi first of all? पहला है चंपारण आंदोलन, दूसरा है भारत छोड़ो आंदोलन, तीसरा है असहयोग आंदोलन और चौथा है दांडी यात्रा। तो इसमें से सबसे पहला जो गांधी जी के द्वारा स्टार्ट किया गया था वो क्या था? चंपारण आंदोलन। ठीक है, बाकी quit India movement, non cooperation movement जो है, दांडी यात्रा जो है, वो सब बाद में हुआ था। तो आई होप आपने सही आंसर इसका किया रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत अपने रॉकेट किस स्थान से छोड़ता है? Where in India is the rocket launching station is situated? Option one is Bangalore, Dehradun, Sriharikota या अहमदाबाद। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा? श्रीहरिकोटा। मतलब कि ऑप्शन नंबर हमारा हो जाएगा कितना? C. Option number is C is correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कावेरी जल विवाद किन किन राज्यों के बीच है? देखिए Kaveri water dispute is between two states, India के टू स्टेट्स के बीच में ये डिस्प्यूट है और वो आपको बताना है कौन से दो स्टेट्स है। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसका करेक्ट आंसर की अगर हम बात करें तो कर्नाटक तमिलनाडु जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ अभी भी ये कावेरी जल विवाद है दोनों राज्यों के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आइए। बोला है प्रथम फिल्म अभिनेता जो मुख्यमंत्री भी बना है, first film actor who became chief minister. तो ऑप्शन है पहला है एन टी रामाराव, एम करुणानिधि, जयललिता या रामचंद्रन। तो इसका करेक्ट आंसर अगर हो हम देखें तो ये हो जाएगा रामचंद्रन। ओके, तो ये हमारे ऐसे अभिनेता थे पहले जो मुख्यमंत्री भी बने हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। बोला है a tale of two cities किताब के लेखक कौन है? Who is the author of the book a tale of two cities? Option A is William Shakespeare, option B is Charles Dickens, option C is Tolstoy, option D is Jawaharlal Nehru. तो इसका करेक्ट आंसर अगर हम फिर से देखें तो हो जाएगा option number B Charles Dickens. Okay, Charles Dickens इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आइए। बोला है किस खिलाड़ी ने टेस्ट मैचों में अपने 800 विकेट पूरे किए? Name the player who have completed 800 wickets in test match. अब क्रिकेट देखने वाले जितने भी हैं सब लोग कमेंट करेंगे, सब लोग इसका आंसर देंगे। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा हमारा पहला अनिल कुंबले, मुथैया मुरलीधरन, अफरीदी, सचिन तेंदुलकर। तो ऑप्शन करेक्ट जो है वो है हमारा option B Muttiah Muralitharan. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आइए देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है grand old man of India is the sobriquet of, मतलब कि grand old man of India की उपाधि इनमें से किन्हें दिया जाता है या निकनेम किनका है? Grand old man of India. Option A is Mahatma Gandhi, Dadabhai Naoroji, JP Narayan या जे एल नेहरू। तो देखिए करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, जो कि है दादा भाई नौरोजी। ओके, तो grand old man of India जो है इनको सम्मानित किया जाता है इस नाम से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following has written the book Ignited Minds. ठीक है, इग्नाइटेड माइंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है और कॉमन भी आप लोग को पता रहना चाहिए थोड़ा सा बुक के ऑथर्स के बारे में भी। तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा क्या, ऑप्शन नंबर बी। और किन ये बुक जो है इग्नाइटेड माइंड्स ये लिखा गया किन के द्वारा, sir A P J Abdul Kalam के द्वारा ये किताबें लिखा गया है। इग्नाइटेड मतलब क्या, प्रज्वलित, ठीक है, माइंड। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? Which is the longest national highway in India. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा एन एच सेवन। ठीक है, नेशनल हाईवे सेवन जो है भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, यही है ना जी? हाँ ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। Option number B is correct answer. Okay, next question देखते हैं क्या है। देखिए बोला गया है इसरो के अध्यक्ष कौन है? Who is the present president of ISRO, Indian Space Research Organisation. अब इसमें क्या है, बहुत से लोग आप में से क्या आंसर दिए होंगे ए, जो कि गलत हो जाएगा। के सिवन सर जो थे वो पहले थे, अभी वो चेंज हो चुके हैं। अभी करेंट करंट में है डॉक्टर एस सोमनाथ, मतलब option C is correct answer. ठीक है, अगर हम देखें ऑप्शन बी शक्तिकांत दास, तो ये जो है वो आरबीआई के गवर्नर है। ठीक है, और दिनेश कुमार खारा जो है ये हमारे एसबीआई के चेयरमैन हैं। ठीक है, दिनेश कुमार खारा। तो इसलिए मैंने ऐसा ऑप्शन लिया ताकि आपको दो चार क्वेश्चन और समझ में आ जाए। तो आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चंस में मज़ा आया होगा। ईमानदारी से सब लोग बताइए बीस में आप कितना डिजर्व करते हैं। ठीक है, तो अगर आप लोगों को इसी प्रकार से और क्वेश्चंस चाहिए तो आप लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा, हम आपके लिए और ऐसे क्वेश्चंस लेके आएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care and good bye, thank you.